How to set OnePlus Potrait Mode Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में पोर्ट्रेट मोड सेट कैसे कर सकते हैं। तो ये जो पोर्ट्रेट मोड है दोस्तों, स्पेशली हमें तब काम आते हैं जब हम यहाँ पे, अ, कोई पिक्चर्स वगैरह क्लिक करते हैं अपने मोबाइल से, ठीक है। तो अगर आपको भी, अ, ये जो सेटिंग है सेट करना है पोर्ट्रेट मोड का, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपना कैमरा को ओपन करेंगे, ठीक है। कैमरा ओपन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा पोर्ट्रेट मोड। तो राइट हैंड साइड पे ही आपको दिख जाएगा। तो पोर्ट्रेट मोड कैसे काम करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे जो सामने में दोस्तों इफेक्ट होते हैं तो पोर्ट्रेट मोड दोस्तों उसी को कैच करेंगे, ठीक है। और बाकी जो, अ, बैकग्राउंड पे, अ, जो रहते हैं वो ब्लर हो जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों जब सामने में फोकस करते हैं तब दोस्तों बैकग्राउंड आपका ब्लर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ही दोस्तों ये जो है काम करते हैं। तो अगर दोस्तों आपको पोर्ट्रेट मोड यूज़ करना है तो आपको यहाँ पे पोर्ट्रेट जो है, अ, सेट कर देना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको बता रहा है, ठीक है, वन टू सेवन फीट के आसपास से आप अगर फ़ोटो क्लिक करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, आप देख सकते हैं, place the subject one to seven feet away. तो अगर इतना आप जो है यहाँ पर, अ, डिस्टेंस बना देते हैं तो पोर्ट्रेट मोड बिल्कुल अच्छे से काम करेगा। क्योंकि दोस्तों पोर्ट्रेट मोड अगर आप काफ़ी सामने में लेके यहाँ पे ऐसा करने की कोशिश करेंगे तो काम नहीं करते, ठीक है। उसमें काम करेगा आपका मैक्रो कैमरा। तो मैक्रो कैमरा से आप सामने वाले पिक्चर्स को क्लिक कर सकते हैं। लेकिन पोर्ट्रेट मोड से दोस्तों अगर आप दूर से क्लिक करेंगे थोड़ा, ठीक है, तो बहुत अच्छा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। वन टू सेवन फीट के दूरी से आप अगर क्लिक करते हैं तो आपको अच्छे इफेक्ट्स देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही है दोस्तों आपका पोर्ट्रेट मोड सेटिंग, और इसको कैसे यूज़ करना है ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो है ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.